अगर आपके भी दोस्तों यूटूब में ये प्रोब्लम आ रही है आप जब भी अपना यूटूब आपन करते हैं तो उसमें बार बार लेक कर आ जाता है कि या न्यू वर्जन आप यूटूब इस अवेलबल इंस्टाल इट नौ फ्राम गूगल प्ले तो अगर दोस्तों यूटूब में ये प्रोब्लम आ रही है और आपका यूटूब आपन नहीं हो रहा है तो आप इसे कैसे ठीक करेंगे इस वीडियो के अंदर मैं आपको यही बताऊंगा लेकिन उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राब जरूर कर देना तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तो यूटूब की इस प्रोब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है बस मैं जो आपको यहां पर इस टेप्स बताऊं उन्हें आपको फालो करना है और जैसे आप उन इस टेप्स क कि इस प्रोब्लम को सॉल्व कर लिया है मैं अपना यूटूब ऑपन करता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हो कि यह ठीक से चल रहा है तो इस प्रोब्लम को सॉल्व करने का दोस्तो जो पहला स्टेप है वो यह है कि आप अपने नेटवर्क की कंडिशन चेक करेंगे मतल आपके मुबाइल फोन में नेटवर्क ठीक से आ रहे हैं लेकिन फिर भी आपके यूटूब में ये प्रोब्लम आ जा रही है तो अब आपको दूसरी ट्रेक को अपलाई करना है तो इसके लिए आपको क्या करना है कि फर्स्ट आप आप इस प्रोब्लम को ही देख लो तो इसलिए आपको अपने यूटूब को ने वर्जन में अपडेट करना होगा तो इसे आप अपडेट कैसे करेंगे तो उसके लिए सिंपली आप प्ले स्टोर में आओगे उसके बाद आप यहाँ पर सर्च कर दोगे यूटूब जैसे आप सर्च करोगे यूटूब देन अगर आपकी ये problem अभी भी solve नहीं होती है और आपका यहाँ जो YouTube है वो ठीक से update भी नहीं हो रहा है मतलब उसमें pending लिखकर आ रहा है तो उसके लिए simply आप profile पर click करोगे उसके बाद यहाँ आप setting पर click करोगे उसके बाद network preferences में आके app download preferences में over any network पर select कर लोगे दरसल आपने क्या किया हुआ है कि अपने over wifi वरले पर set कियो होंगे इसलिए जब आपके mobile phone में wifi connect होगा तभी आपका यहाँ पर यह update होगा तो यहाँ से आप over any network पर select करके फिर आप अपने YouTube को update करेंगे और उसके बाद आप इसे open करोगे और check करोगे कि आपका YouTube चल रहा है या नई मतलब वो problem solve हुई है या नई लेकिन अगर अभी भी यह problem solve नहीं हुई है तो उसके लिए simply आप अपने YouTube पर long press करोगे then i button पर click करोगे उसके बाद आप यहाँ storage uses पर click करोगे और यहाँ से आप अपने YouTube का clear case और clear data कर दोगे और जैसे ही आप इतना कर दोगे then आप फिर से अपने YouTube को check करोगे कि आपका YouTube अब चल रहा है या नई लेकिन अगर अभी भी चल नहीं रहा है तो अब दोस्तों आपको चौती trick को apply करना होगा और वो trick यह है कि आपके यह जो Google के apps होते हैं मतलब हर एक phone में कुछ system apps दिये जाते हैं जिने अगर आप अपने mobile phone को update नहीं करते हो तो आपके system apps ठीक से work नहीं करते हैं तो इसके लिए आपको check करना होगा कि आपके mobile phone के operating system में update तो नहीं आया हुआ है तो उसके लिए simply आप setting में जाके यहां से आप check करेंगे कि आपके mobile phone में अगर कोई update आया है तो उसे यहां से आप update कर लोगे और जैसे ही आप अपने mobile phone को latest version में update कर लोगे दिन आपके यह system app हैं यह ठीक से चलना start हो जाएंगे मतलब जो आपका YouTube है वो ठीक से चलने लगेगा लेकिन अगर अभी भी आपके YouTube की यह problem solve नहीं होती है तो उसके लिए simply आप फिर से अपने YouTube पर long press करोगे i button पर click करोगे यहां पर आप 3 button पर click करोगे uninstall update पर click करके अपने YouTube के सभी version को uninstall कर दोगे और जैसे यह uninstall हो जाएं उसके बाद आपको अपने phone को एक बार restart करना होगा जैसे आप restart करेंगे उसके बाद आपको फिर से प्ले स्टोर में जाके अपने YouTube को सर्च करके यहां से आप अपने फिर से YouTube को latest version में update करेंगे और जैसे ही आप इतना काम कर लेंगे देन 100% आपके YouTube की यह problem solve हो जाएगी क्योंकि इसे solve करने के इतने ही तरीके हैं तो अगर दोस्तो आपके YouTube की यह problem solve हो गई हो और आपका YouTube ठेक से चलना start हो गया हो तो प्लीज आप इस वीडियो को like एंड चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कर लेना